हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr. Ketan Shah अहमदाबाद गुजरात से। इस वीडियो में हम बात करेंगे, जब पेशेंट हमारे पास आता है, बोलता है कि मुंह का लकवा या तो फेस का लकवा मार गया है, मतलब उसका नाम है BELL'S PALSY, जो मेडिकल टर्म है। लेकिन यहाँ लकवा शब्द आता है पैरालिसिस, तो पेशेंट घबरा के हमारे पास आ जाते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इसके सिम्टम्स क्या है, ये सच में घबराने वाली बात है कि क्या है, इसका टेस्ट कैसे किया जाए और homeopathic दवाई क्या है। तो ये जो है वो फेशियल नर्व्स जो होती है उसका एक वीकनेस है और इसमें घबराने वाली बात इसलिए नहीं है कि कुछ ही समय में पेशेंट कुछ वीक में या कुछ महीनों में अपने आप नॉर्मल भी हो जाता है। कुछ ऐसे केसेस होते हैं कि जिसमें ट्रीटमेंट लंबी चलती है या तो पेशेंट को तकलीफ ज़्यादा रहती है। अब पेशेंट हमारे पास आता है तो इसका डायग्नोसिस कैसे किया जाए, तो इसका कोई मेडिकल टेस्ट या पैथोलॉजिकल टेस्ट नहीं है, लेकिन उसके सिम्टम्स से, जैसे मैं पेशेंट को बोलता हूँ कि आपकी आंखें बंद करो, तो क्या होगा कि जिस साइड की नर्व्स वीकनेस होगी, मसल्स वीक होंगे, उस साइड का आंख बंद नहीं कर पाएगा पेशेंट, वो आंख खुली रहेगी। अगर हम बोलते हैं कि मुंह फुलाओ, तो जिस साइड की वीकनेस है उस साइड मुंह नहीं फूलेगा, एक ही साइड मुंह फूलेगा। पेशेंट जब भी कुछ खाना पीना खाएगा तो वो अपने मुंह से बाहर निकल जाएगा। इस तरह से उसके टेस्ट में चेंज आ जाता है, आंखों में जो कुछ आवाज़ें सुनाई देती है, हेडेक होता है, फेस में पेन होता है। तो इस तरह के कुछ सिम्टम्स से हमें पता चल जाता है कि ये facial paralysis, BELL'S PALSY है, मुंह का लकवा या फेस का लकवा। अब ये क्यों होता है, तो इसका रीजन पता नहीं है ये क्यों होता है। ज्यादातर केसेस में माना जाता है कि जिन लोगों को डायबिटीज रहता है या तो कोई वायरल इन्फेक्शन की वजह से होता है, कुछ केसेस में हवा लगने से होता है। तो एग्जैक्ट रीजन अभी साइंस को पता नहीं है कि क्यों होता है। अब ट्रीटमेंट का पार्ट करें तो मैंने पहले बताया कि इसमें घबराने वाली बात नहीं है, अपने आप चला जाता है। फिर भी मसाज है या फिजियोथेरापी यानी एक्सरसाइज है और homeopathic treatment, इससे बहुत अच्छे रिजल्ट हमने मिले हैं। एलोपैथिक में हमने देखा है कि डॉक्टर्स स्टीरोइड प्रिस्क्राइब करते हैं इसके लिए, लेकिन homeopathic में जो दवाइयाँ है वो मैं बता रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं दवाई causticum यूज़ करता हूँ। causticum हमें पता है कि वो एक सिंगल मसल पैरालिसिस, उसका ये सिम्टम्स है। तो जब यहाँ कुछ ही पूरे बॉडी में पैरालिसिस नहीं है, पूरे मसल्स की वीकनेस नहीं है, लेकिन सिंगल मसल का वीकनेस है, उसलिए causticum मैं कई केसेस में प्रिस्क्राइब करता हूँ और बहुत अच्छे मुझे रिजल्ट मिलते हैं। तो causticum 30 पोटेंसी में तीन तीन गोली तीन बार कुछ दिन देने से पेशेंट और साथ में एक्सरसाइज करने से उसमें इंप्रूवमेंट आता है। aconite और belladonna, ये दो दवाइयाँ ऐसा है, ऐसी है कि जिसमें एक्यूट कंडीशन, और ये, ये डिजीज भी एक्यूट, एक्यूट मतलब तुरंत हो जाता है, उसको ग्रेजुअली बहुत टाइम लगता है ऐसा नहीं है, कुछ ही घंटों में उसके सिम्टम्स दिखाई देते हैं। तो aconite में हमें पता है कि हवा लगने से प्रॉब्लम होता है, तो हवा लगने से प्रॉब्लम हुआ हो या तो सडननेस और पेशेंट एंग्शियस हो, एंग्जाइटी बहुत होती है पेशेंट को कि अरे मुझे लकवा हो गया, क्या होगा मेरा, मैं मर तो नहीं जाऊंगा, ये परमानेंट तो नहीं हो जाएगा। तो एंग्जाइटी के साथ ये प्रॉब्लम हो और सडननेस हो और हवाई के साथ हुआ हो तो आप aconite थर्टी पोटेंसी में तीन तीन गोली तीन बार ले सकते हैं। belladonna भी ऐसी एक्यूट medicine है, मतलब कुछ नहीं है और सडन उसका अटैक आपको महसूस होगा। और जब belladonna में क्या है कि ये पेशेंट को प्यास कम लगती है, दूसरा कि यहाँ थ्रोबिंग सेंसेशन होगा या तो हैवीनेस लगेगी, या तो क्या होगा कि पेशेंट को जब अटैक होता है, जैसे aconite पेशेंट एंग्शियस हो जाता है, belladonna पेशेंट ज्यादातर इरिटेट हो जाता है। तो aconite और belladonna तुरंत होने में यूज होने वाली दवाई है। इसके अलावा एक और medicine मैं यूज करता हूँ, gelsemium. gelsemium भी causticum की तरह मसल्स पे इफेक्ट करने वाली दवाई है। तो जहां मसल्स वीकनेस की बात आए और साथ में डलनेस, पेशेंट डल रहेगा, ये डिजीज भी सो स्लो प्रोग्रेस करता है gelsemium पेशेंट में। या तो ड्राउजीनेस, मतलब उसको जब तकलीफ होती है तो सोने का मन होगा, डिजीनेस, ड्राउजीनेस, डलनेस, ये सिम्टम्स gelsemium के हैं। पानी की प्यास पेशेंट को कम लगती है, तो मसल्स इन्वॉल्वमेंट की वजह से प्रॉब्लम होता है, नर्व्स इन्वॉल्वमेंट की वजह से प्रॉब्लम होता है, तो आप ये medicine gelsemium भी सोच सकते हैं। rhus tox और dulcamara, ये दोनों डैम्प वेदर की medicine है और ठंडी हवा और क्लाउडी वेदर, डैम्प वेदर, भेज वाली हवाई की वजह से, और rhus tox हमें पता है कि वायरल की भी बहुत अच्छी दवाई है, वायरल इन्फेक्शन की। तो जब क्लाउडी वेदर में, डैम्प वेदर में हुआ हो तो rhus tox 30 या तो dulcamara 30 अगर साथ में सर्दी के सिम्टम्स हो, नाक बंद होता हो, नाक से पानी आता हो, टेम्परेचर चेंज होने की वजह से प्रॉब्लम है, तो आप dulcamara भी आ, सोच सकते हैं।
कॉक्यूलस ये medicine वैसे मैं जो रेल रोड जर्नी होती है, ट्रैवलिंग वगैरह होता है, वहाँ यूज करता हूँ, लेकिन कॉक्यूलस सबसे अच्छी इफेक्ट नर्वस सिस्टम पे होती है, मसल्स पे होती है। रात को जगने की वजह से या तो आपकी वीकनेस है, मेंटल स्ट्रेस वगैरह रहता है, आपकी फैमिली में कोई बीमार है और आप मेंटल स्ट्रेस में रहते हो और नाइट वॉचिंग की वजह से आपकी बॉडी वीक हो गई हो, एक वीकनेस आप फील कर रहे हो, उसमें आप कॉक्यूलस medicine वो भी थर्टी पोटेंसी में आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा एक ammonium फॉस नाम की दवाई है, कैडमियम सल्फ, वो भी एक हवाई हवा लगने से प्रॉब्लम होता है। इसके अलावा नक्सोमिका और भी दवाइयाँ है, हाइपरिकम है जो नर्व्स पे इफेक्ट करती है। ये सारी दवाइयाँ आप सोच सकते हो, लेकिन मुझे जो रिजल्ट मिल गए हैं वो ज़्यादातर causticum और जलसेम gelsemium से काफ़ी रिजल्ट मिले हैं। इसमें घबराने वाली बात नहीं है, आप पेशेंस रखिए, एक्सरसाइज कीजिए और आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। बहुत सारे केसेस, मोस्ट ऑफ केसेस कुछ महीनों में ठीक हो जाते हैं। तो लकवा शब्द से डरने की बात नहीं है। तो यही सारी बातें थी BELL'S PALSY के बारे में। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you very much.